हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rajasthan Patwari Exam Date के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि राजस्थान पटवारी की एग्ज़ाम तीन चरण में होने वाली थी जनवरी के अंदर, पर यहाँ दोस्तों जेएन की पेपर लीक होने के कारण patwari exam date को भी पोस्टपोन्ड कर दिया गया। इसलिए पोस्टपोन्ड कर दिया गया कि कहीं जेएन भर्ती की तरह, सिविल की तरह इसमें भी, पटवारी में भी किसी तरह की कोई धांधली ना की जाए एग्ज़ाम में। पर दोस्तों यहाँ पर patwari exam date को लेकर कैंडिडेट दो महीने से प्लस हो चुके हैं, पर Rajasthan Patwari exam date को लेकर उन्हें अभी तक कोई भी ऐसी ऑफिशियल अपडेट नहीं मिली है। पर दोस्तों जहां पर मीडिया रिपोर्ट निकल कर आ रही थी और काफ़ी सारे जगहों पर ये डिक्लेयर किया जा रहा था कि न्यूज़पेपर के कटिंग में भी कि जून के अंदर जो है पटवारी की एग्ज़ाम डेट होगी, यहाँ पर जून में जो है पटवारी एग्ज़ाम कराई जाएगी, इसको लेकर कैंडिडेट्स की मांग भी थी। पर दोस्तों यहाँ पर जो हमारे अध्यक्ष हैं राजस्थान के हरिप्रसाद शर्मा जी के तरफ से आप सभी के लिए एक जो है भयंकर अपडेट आ गया है patwari exam date को लेकर। यहाँ पर दोस्तों patwari exam date को लेकर इसकी डेट को फिर आगे बढ़ा दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों जो आपकी पटवारी जून के अंदर होनी थी वो अब जून में नहीं होकर उसे तीन से चार महीना जो है और पोस्टपोन कर दिया गया है और तीन से चार महीने के बाद ही जो है आपकी पटवारी की एग्ज़ाम डेट होगी। यानी कि दोस्तों उनके तरफ से बहुत बड़ा बयान आया है यहाँ पर। और दोस्तों इसको लेकर आपको जल्द ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल सकती है। और साथ ही दोस्तों इसको लेकर मैं आपको एक वीडियो भी अवेलेबल करूंगा जिसमें कि उनके तरफ से साफ-साफ ये घोषणा की जा रही है कि पटवारी को एग्ज़ाम को लेकर कैंडिडेट्स को अभी चार से पाँच महीने और इंतजार करने होंगे, तब जाकर जो है पटवारी की एग्ज़ाम वो दे पाएंगे। यहाँ पर दोस्तों लाखों कैंडिडेट्स पटवारी की एग्ज़ाम का इंतजार कर रहे हैं। और दोस्तों हो सकता है कि अगर जनवरी के अंदर पटवारी की एग्ज़ाम हो जाती तो आज जो है पटवारी की रिजल्ट डिक्लेयर करने की तिथि भी घोषित हो गई होती। पर दोस्तों सिविल जेएन पेपर कैंसिल होने के कारण, लीक होने के कारण यहाँ पर दोस्तों उसका प्रभाव पटवारी पे, भर्ती पे भी पड़ गया। और यहाँ पर दोस्तों कैंडिडेट यहाँ पर इंतजार कर रहे हैं कि पटवारी की कब एग्ज़ाम होगी, कब हम पटवारी की एग्ज़ाम देंगे और कब हमारी रिजल्ट आएगी, कब हम पटवारी बनेंगे। पर दोस्तों यहाँ पर जो है अध्यक्ष बोर्ड की तरफ से यह डिक्लेयर कर दिया गया है कि अभी कैंडिडेट्स को चार से पाँच महीना और रुकना है, तब जाकर आप पटवारी की एग्ज़ाम दे पाएंगे। यहाँ पर दोस्तों पटवारी की एग्ज़ाम डेट को लेकर कैंडिडेट्स को काफ़ी ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ी। कभी यहाँ पर जो है अध्यक्ष नहीं थे, यहाँ पर उनके तरफ से आरएमएस की तरफ से राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के अध्यक्ष नहीं थे, उन्होंने इस्तीफा दिया। इस्तीफा देने के बाद नए अध्यक्ष आए हरिप्रसाद शर्मा, उनके तरफ से भी मीटिंग की गई, पर अभी तक कोई डिक्लेयर नहीं किया गया। और यहाँ तक कि जहाँ तक की संभावना बन रही थी कि उपेंद्र यादव ने भी कहा था कि जून के अंदर जो है आपकी पटवारी की एग्जाम होगी, पर यहाँ पर दोस्तों अब जो खबर हरिप्रसाद शर्मा की तरफ से निकल कर आ रही है, क्योंकि दोस्तों जो है जो आपके लिए ये अपडेट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए दोस्तों आप जरूर इस वीडियो को देखिएगा और शेयर करिएगा, क्योंकि दोस्तों अब जो है जून में नहीं आपकी अगस्त या सितंबर में पटवारी एग्जाम डेट होने की यहाँ पर संभावना, यानी कि दोस्तों कैंडिडेट को अभी चार से पाँच महीने इस भर्ती के लिए और इंतजार करना पड़ेगा। और यहाँ पर दोस्तों आप अपनी रिजल्ट के लिए भी इंतजार करना पड़ेगा। यहाँ पर दोस्तों जब एग्जाम में इतनी देरी हो रही है तो रिजल्ट कब आएगी इसकी तो संभावना भी लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि दोस्तों छोटी से कारण के वजह से इस भर्ती को दो महीने तक एक्सटेंड कर दिया गया और इसका जवाब भी मांगा जाता है तो वो कहते हैं कि जहां जेएन सिविल की जिस प्रेस के अंदर पेपर छपी थी, क्वेश्चन पेपर छपे थे, उसी प्रेस के अंदर जो है पटवारी की भी क्वेश्चन पेपर छपे थे, उसके कारण कहीं पटवारी की भी पेपर लीक ना हो जाए, इसी को लेकर जो है राजस्थान सरकार पटवारी की एग्जाम डेट को जो है यहाँ पर पोस्टपोन कर रहा है। तो अब मैं वो आपको ऑफिशियली अपडेट देता हूं कि पटवारी की एग्जाम डेट को लेकर हरिप्रसाद शर्मा का क्या बड़ा बयान आया है, मैं आपको वो भी बताने वाला हूं। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल study zone के साथ। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है दोस्तों, इसलिए दोस्तों एक लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि एक लाइक से काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने में। एक लाइक जरूर करिएगा और साथ ही अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को फैला दीजिएगा। जो भी पटवारी की एग्जाम डेट को लेकर अपडेट जानना चाहते हैं उन तक इस वीडियो को जरूर फैला दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अब सबसे पहले मैं आपको वो अपडेट दिखाता हूं जो उपेंद्र यादव की तरफ से उनके एफ बी अकाउंट यानी फेसबुक अकाउंट पर जो बताया गया है, अभी से दो या तीन घंटे पहले ये अपडेट दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको वो अपडेट दिखा देता हूँ और वो अपडेट देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि राजस्थान सरकार जो है पटवारी की एग्जाम डेट को लेकर यहाँ पर कितनी बड़ी जो है देरी कर रही है, यहाँ पर कैंडिडेट्स को इंतजार करा रही है। जो एग्जाम हो चुकी थी, जिसकी एडमिट कार्ड आ चुके थे, उन सभी एग्जाम को पोस्टपोन करते हुए यहाँ से दो से ढाई महीने हो गए हैं, पर नहीं यहाँ पर पटवारी की एग्जाम अभी तक डेट डिक्लेयर नहीं की गई है, अभी भी डिक्लेयर की जा रही है। तो यहाँ पर चार से पाँच महीने कैंडिडेट को इंतजार करना पड़ेगा।
एक पेपर लीक होने का दोस्तों कैंड लाखों कैंडिडेट को इसके लिए यहाँ से पाँच से छः महीने इंतजार करना पड़ा है। ये बहुत बड़ी चीज़ है, राजस्थान सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, बात करेंगे तो काफ़ी बातें हो जाएंगी, पर चलिए मेन मैं आपको मेन मुद्दा वो अपडेट दिखा दूं कि आपको भी यह अपडेट एकदम ऑफिशियल लगे, ना कि यह फेक अपडेट लगे, क्योंकि हमारे चैनल study zone की तरफ से आप सभी के लिए एकदम सटीक जानकारी दी जाती है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि उपेन्द्र यादव ने जो है यहाँ पर जो है अध्यक्ष से मिला है और उन्होंने patwari exam date को लेकर उनसे जब बात की तो उनके तरफ से क्या अपडेट आया है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अभी से ये कुछ घंटे पहले का ट्वीट है, लगभग चार घंटे पहले का उन्होंने अपने एफबी पर ये अपडेट दिया है कि जैसा कि दोस्तों उन्होंने तो काफ़ी भर्तियों की अपडेट दी है, पर यहाँ पर हमारी मेन मुद्दा पटवारी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि पटवारी भर्ती की परीक्षा अब जून में नहीं होगी, जुलाई अगस्त में होने की प्रावधानित है। यहाँ पर दोस्तों अब जो पटवारी एग्जाम आपकी जून में होने वाली थी वो उसे पोस्टपोन्ड कर कर यहाँ पर जुलाई में भी कराया जा सकता है। पर दोस्तों इसे आप एक अपडेट ही मांगे, क्योंकि ये ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं किया गया है। यहाँ पर एक आपको संभावना अपडेट दिया गया है कि अगर इससे पहले भी नहीं होती है, इससे पहले नहीं होती है तो इसके बाद भी एग्ज़ाम नहीं होगी। यानी कि दोस्तों अगर अगस्त तक पटवारी की एग्ज़ाम डेट नहीं होती है तो यहाँ पर दोस्तों अगस्त के बाद भी नहीं होगी। यहाँ पर आपकी जुलाई और अगस्त के अंदर जो है पटवारी की एग्ज़ाम कराई जाएगी। हो सकता है कि उससे पहले भी जो है पटवारी की एग्ज़ाम करा दी जाए अगर सरकार इसके बारे में सोचती है तो। पर दोस्तों इससे ज़्यादा लेट नहीं होने वाली है, जुलाई और अगस्त के बीच में आपकी पटवारी की एग्ज़ाम करा दी जाएगी। पर यहाँ पर दोस्तों अभी तक इसके बारे में ऑफिशियली नहीं कहा गया है। यहाँ पर उन्होंने वार्तालाप किया है उसके अकॉर्डिंग कई भर्तियों को लेकर, तो उसमें ये अपडेट पता चला है। हो सकता है कि राजस्थान सरकार अगस्त और जुलाई से पहले ही आपकी पटवारी की एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर कर दे और आपकी एग्ज़ाम को यहाँ पर जो है जो है जल्द से जल्द करा दे। वैसे तो दोस्तों आखिरी जो अपडेट रहेगा, आखिरी फैसला रहेगा वो राजस्थान सरकार का रहेगा कि वो पटवारी की एग्ज़ाम कब करानी चाहती है। तो हमारे पास ऐसी जो भी छोटी या बड़ी जो भी अपडेट आती है patwari exam date से रिलेटेड हुए तो हम आपको ए टू जेड अपडेट आप तक प्रोवाइड कराते हैं, चाहे वो छोटी हो चाहे वो बड़ी हो। तो यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर अगस्त तक जो है अपडेट मिल जाएगा patwari exam date को लेकर। यहाँ पर दोस्तों अगर अगस्त में होगी तो आपको जुलाई के अंदर मिल जाएगी, यानी कि दोस्तों जून में होनी थी तो यहाँ पर दोस्तों आपको अप्रैल लास्ट लास्ट तक जो है एक अपडेट मिल ही जाती कि पटवारी की एग्ज़ाम आपकी कब होने वाली है। तो यहाँ पर दोस्तों संभावना है कि जल्द से जल्द हो जाए, अगस्त से पहले ही पटवारी की एग्ज़ाम हो जाए। यहाँ पर दोस्तों अगर कोई भी पटवारी को लेकर अपडेट आएगी तो हम अपने चैनल study zone के माध्यम से अपडेट कर देंगे। तो उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे।
और अभी तक आपने हमारा YouTube channel study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि पटवारी की सबसे पहले अपडेट आपको हमारे चैनल study zone के माध्यम से मिलती है। तो उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा और दोस्तों शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि आप शेयर नहीं करते हैं इसलिए शेयर जरूर करिएगा। और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल study zone को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि पटवारी की सबसे पहले अपडेट, ऑफिशियली अपडेट आपको हमारे चैनल पर study zone में मिलती है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।